मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी जोटिरादित्यसिंद्या जी चंदर सेखर जी ITU की सेक्रेटरी जनरल विविन्द देशों के मंत्रिगाण भारत के विन्द विन्द राज्यों से आये हुए सब मंत्रिगाण इंडिस्ट्री लीडर्स, टेलिकॉम एक्सपर्ट्स, स्टार्ट अप्स की दुनिया के मेरे प्रियन नौजवान, देश दुनिया से आये अन्य महानुभाव, देवी और सज्यनौ इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस में देश और दुनिया के आप सभी साथियों का बहुत बहुत अभिरंदन मैं इंटरनेशनल तेलिकॉम्यूनियन आई टी यू के साथियों का भी बिशेश स्वागत करता हूँ आपने डव्यू टी ऐसे के लिए पहली बार भारत चुना है मैं आपका आभारी भी हूँ और आपकी सरहना भी करता हूँ साथियों आज भारत टेली कॉम और उससे जूड़ी टेक्नलोजी के मामले में दुनिया के सबसे हैपनिंग देशों में से एक है भारत जहां 120 करोड यहने 1200 मिलियन मोबाइल फोन यूजर्स है भारत जहां 95 करोड याने 950 मिलियन इंटरनेस यूजर्स है भारत जहां दुनिया का 40 परसंट से अधिक का रियल टाइम डिजिटल ट्रांजेक्शन होता है भारत जिसने डिजिटल कनेक्टिविटी को last mile delivery का effective tool बना कर दिखाया है वहां global telecommunication के standard और future पर चर्चा global good का भी माध्यम बनेगी है मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है देता हूं फ्रेंड्स डब्लू टी ऐसे और इंडिया mobile congress की बड़ी भूमे का services के साथ जुड़ी हुई है इसलिए आज का ये आयोजन standards और services दोनों को एक ही मंच पर ले आया है आज भारत quality service पर बहुत जाजा focus कर रहा है हम अपने standards पर भी विशेश बल दे रहे हैं ऐसे मैं WTSA का अनुभव भारत को एक नई उर्जा देने वाला होगा साथिवो WTSA पूरी दुनिया को consensus के जरिये empower करने की बात करता है India Mobile Congress पूरी दुनिया को connectivity के जरिये ससक्त करने की बात करती है यानि इस event में consensus और connectivity भी एक साथ जुड़ी है आप जानते हैं कि आज की conflict से भरी दुनिया के लिए इन दोनों का होना कितना जरूरी है भारत हजारों वर्षों से वसुधेव कुटमकम के हमें अमर संदेश को जीता रहा है हमें जी 20 का नेत्रूद करने का आउसर मिला तब भी हमने वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर का ही संदेश दिया भारत दुनिया को कांफ्लिक्स से बहार निकाल कर कनेक करने में ही जुटा है प्राचिन सिल्क रूट से लेकर आज के टेक्नोलोजी रूट तक भारत का हमेशा एक ही मिशन रहा है दुनिया को कनेक करना और प्रगति के ये नए रास्ते खोलना ऐसे में WTSA और IMC की ये साज़दारी भी एक प्रेरक और शांदार मेस्ज है जब लोकल और ग्लोबल का मेल होता है तब न केवल एक देश बलकि पुरी दुनिया को इसका लाब मिलता है और यही हमारा लक्ष है फ्रेंट 21 सदी में भारत की मोबाइल और टेलिकॉम यात्रा पूरे विश्व के लिए स्टडी का विश्व है दुनिया में मोबाइल और टेलिकॉम को एक सुभीधा के रुप में देखा गया लेकिन भारत का मोडेल कुछ अलग रहा है भारत में हमने तेलिकॉम को सिर्फ कनेक्टिविटी का नहीं बलकि इक्वीटी और ऑपर्टुनिटी का माध्यम बनाया इमाध्यम आजगाओं और शहर अमीर और गरीब के बीश भी दूरी को मिटाने में मदद कर रहा है मुझे आध है जब मैं दस साल पहले डिजिटल इंडिया का वीजन देश के सामने रख रहा था तो मैंने कहा था कि हम टुकड़ा में नहीं बलकि होलिस्टीक एप्रोच के साथ चलना होगा तब हमने डिजिटल इंडिया के चार पीलर्स की पहचान की थी पहला डिवाइस की कीमत कम होनी चाहिए दूसरा डिजिटल कनेक्टिविटी देश के कोने कोने तक पहुँचे तीसरा डेटा सब की पहुँच में होना है और चौथा डिजिटल फरस्ट ही हमारा लक्ष होना चाहिए हमने इन चार पिलर्स पर एक साथ काम करना शुरू किया और हमें इसके नतीजे भी मिले फ्रेंट हमारे हां फोन तब तक सस्ते नहीं हो सकते थे जब तक हम भारत में ही उनको मैनुफेक्चरर न करते हैं 2014 में भारत में सिर्फ टू मोबाइल मैनुफेक्चरिंग उनिट थी आज 200 से ज़्यादा है पहले हम ज़्यादा तर फोन बहार से इंपोर्ट करते थे आज हम पहले से 6 गुना ज़्यादा मोबाइल फोन भारत में बना रहे हैं हमारी पहचान एक मोबाइल एक्सपोर्टर देश की है और हम इतने पर ही नहीं रुके हैं अब हम चीप से लेकर फिनिश प्रोड़क्तर दुनिया को एक कंप्लीट मेडी इन इडिया फोन देने में जूटे हैं हम भारत में सेमिकंडक्टर एको सिट्म पर भी बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं फ्रेंड्स कनेक्टिविटी के पीलर पर काम करते हुए भारत में हमने ये सुनिश्चित किया कि हर गर कनेक्ट हो हमने देश के कोने कोने में मोबैल टावर्ज का एक ससक्त नेट वर्क बनाया जो हमारे ट्राइबल एलियाज हैं हिली एरियाज हैं बॉर्डर एरियाज हैं वहां बहुत कम समय में ही हजारों मोबैल टावर लगाए गए हमने रेल्वे स्टेशन्स और दूसरे पॉब्लिक प्लेसेज पर वाइफाई की सुविधा दी हमने अपने अंडमान निकोबार और लक्स विप जैसे आइलेंड को अंडर सी केबल्स के मादम से कनेक्ट किया भारत ने सिर्फ दस साल में जितना अप्टिकल फाइबर बिशाया है उसकी लंबाई घरती और चंद्रमा के बीच की दूरी से भी आठ गुना है मैं भारत की स्पीड का आपको एक उधान देता हूं दो साल पहले मोबाईल कॉंग्रेस में ही हमने फाइव जी लौंच किया था आज भारत का करीब परिभर जीला फाइव जी सर्विस से जुड़ चुका है आज भारत दुनिया का दूसरा बड़ा फाइव जी मार्केट बन चुका है और अब हम सिख्जी टेक्नोलोजी पर भी तेजी से काम कर रहे हैं साथियों भारत ने टेलिकॉम सेक्टर में जो रिफॉर्म किये जो इनोवेशन किये वो अकल्पनिया है अभूत पूर्वा है इसे डेटा की कीमत बहुत कम हुई कि आज भारत में इंटरनेट डेटा की कीमत लगभग 12 सेंट प्रती जीवी है जब कि दुनिया के कितने ही देशों में एक जीवी डेटा इससे दस गुना से बीस गुना ज्यादा मेंगा है हम भारतिये आज हर महिने आउस्ततन करीब थर्टी जीवी डेटा केंजियूम करते हैं साथियों इन सारे प्रयासों को हमारे चौथे पिलर यानि डिजिटल फर्स की भावना से नई स्केल पर पहुंचाया है भारत ने डिजिटल टेकनोलोजी को डेमोक्राटाइज किया भारत ने डिजिटल प्रेटफॉर्म बनाए और इस प्रेटफॉर्म पर हुए इनोवेशन ने लाखों नए आउसर पैदा किये जन्धन आधार और मोबाइल की जैम ट्रिनिटी कितने ही नए इनोवेशन का आधार बनी है युनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यूपी आई ने कितनी ही नई कॉम्पनियों को नए मोके दिये हैं अब आजकल ओएंडिसी की भी ऐसी ही चर्चा हो रही है ओएंडिसी से भी डिजिटल कॉमर्स में नई क्रांति आने वाली है हमने कोरोना के दौरान भी देखा है कि कैसे हमारे डिजिटल प्लेटफर्म्स ने हर काम आसान किया है जरूरत मंदों तक पैसा बेजना हो कोरोना से निपटने में जुटे करमचारियों तक रियल टाइम गाइडलाइज बेजनी हो वेक्सिनेशन का प्रोसेस स्ट्रिम्लाइन करना हो वेक्सिन का डिजिटल सर्टिफिकेट देना हो भारत में सब कुछ बहुत स्मिद्ध स्मूडली हुआ आज भारत के पास एक ऐसा डिजिटल बुके हैं जो दुनिया में वेलफेर स्किम्स को एक नई उंचाई दे सकता है इसलिए जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के दोरान भी भारत ने डिजिटल पब्लिक इंफ्रासेक्टर पर बल दिया और आज मैं फिर दोरा हूंगा भारत को डिपी आई से सम्मंधितर अनुभव और जानकारी सभी देशों के साथ शेयर करने में खुशी होगी साथियों यहां डब्ल्यू टी ऐसे में डेटवर्क अब विमेन इनिशेटिव पर भी चर्चा होनी है यह बहुत ही इंपोर्टन विशह है भारत विमेन लेट डेवलेपेंट को लेकर बहुत ही गंबीरता से काम कर रहा है जी ट्वेंटी प्रेसेजन्सी के दोरान भी हमने अपने इस कमिटमेंट को आगे बढ़ाया टेक्नोलोजी सेक्टर को इंक्लूजीव बनाना टेक्नोलोजी प्रेटफोर्म से महिलाओं को एंपावर करना भारत इस लक्ष को लेकर चल रहा है आपने देखा है कि हमारे स्पेस पीशन्स में हमारी वीमेन साइन्टिस का कितना बड़ा रोल है हमारे स्टार्ट अफ में वीमेन को फाउंडर के संख्या लगातार बढ़ रही है आज भारत की स्टेम एजुकेशन में 40 परसंट से अधिक हिस्सेदारी हमारी बेटियों की है भारत आज टेकनोलोजी लीडर्शिप में महिलाओं के लिए जादा से जादा आउसर बना रही है आपने सरकार के नमो ड्रोन दीदी कारकंग के बारे में जरूर सुनाब होगा ये खेती में ड्रोन क्रांती को बढ़ावा देने वाला कारकंग है इस अभियान को भारत के गावों की महिलाओं लीड कर रही है डिजिटल बैंकिंग डिजिटल पेमेंट्स को गरगर पहुंचाने के लिए भी हमने बैंक सखी प्रोग्रेम चलाया यानि महिलाओं ने डिजिटल एवर्नेस प्रोग्राम को भी लीड किया हमारे प्राइमरी हिल्थ केर मैटनिटी और चैल्ड केर में भी आशा और आंगनवाडी वर्कर्स का बहुत बड़ा रोल है आज ये वर्कर्स टैप्स और एप्स के माध्यम से इस पूरे काम को ट्रैक करती हैं महिलाओं के लिए हम महिला यी हार्ट कारकम भी चला रहे हैं ये विमेन एंट्रेप्रेनर्शिप के लिए एक ओनलाइन मार्केटिंग प्रेट्फॉर्म है यानि आज गाओं गाओं में भारत की महिलाए ऐसी टेकनोलोजी पर काम कर रहे हैं जो अकल्पनिया है आने वाले समय में हम इसका दाइरा और बढ़ाने वाले हैं मैं उस भारत की कल्पना कर रहा हूँ जहां हर बेटी एक टेक्ट लीडर हो फ्रेंड्स भारत ने अपनी जी ट्वेंटी प्रेसिजिंसी के दोरान एक गंबीर विशे दुनिया के सामने रखा था इस विशे को मैं डेव्यू टी ऐसे जैसे ग्लोबल प्रेट्फरम के सामने भी रखना चाहता हूँ यह विशे हैं डिजिटल टेकनोलोजी के ग्लोबल फ्रेंवर्क का ग्लोबल गाइड्लाइन्स का अब समय आ गया है कि ग्लोबल इंस्टिटूशन्स को ग्लोबल गवर्नेंस के लिए इसके महत्व को स्विकार ना होगा टेकनोलोजी के लिए वैस्फिक्स तर पर डूज एन डॉंट्स बनाने होंगे आज जितने भी डिजिटल टूल्स और एप्लिकेशन्स हैं वो बंधनों से परे हैं किसी भी देश की बाउंडरी से परे हैं इसलिए कोई भी देश अकेले साइबर थ्रेट से अपने नागरीकों के रक्षान नहीं कर सकता इसके लिए हमें मिलकर काम करना होगा ग्लोबल संस्ताओं को आगे बढ़कर जिम्मेदारी उठानी होगी हम जानते हैं हमारा अनुपर जैसे हमने एविएशन सेक्टर के लिए एक ग्लोबल डूल सेंड डेगुलेशन का फ्रेमवर्ग बनाया है वैसे ही फ्रेमवर्ग की दुरत डिजिटल वर्ल को भी है और इसके लिए डेब्ल्यू टी ऐसे को और अधिक सक्रित्या से काम करना होगा मैं डेब्ल्यू टी ऐसे से जुड़े हर सदस्यकों से कहूंगा कि वो इस दिशा में सोचें कि कैसे तेली कम्यूकेशन को सभी के लिए सेव बनाया जाए इस इंटरकनेक्टेड दुनिया में सिकुरिटी किसी भी तरह से आफ्टर थौट नहीं हो सकती भारत के देटा प्रोटेक्शन एक्ट और नेशनल साइबर सिकुरिटी स्ट्रेटेजी एक सेफ डिजिटल इकोसिट्रिम बनाने के प्रती हमारे कमिट्मेंट को दिखाते हैं वे इसेंबली के सदस्यों से कहूंगा आप ऐसे स्टांडर्स बनाएं जो इंक्लुजीव हो शिक्यार हो और भविश के हर चैलेंज के लिए अडप्टेबल हो आप एथिकल एई आई और डेटा प्राइवसी के ऐसे ग्लोबल स्टांडर्स बनाएं जो अलग-अलग देशो की डावर्शित काफी संवान करें साथियों यह बहुत जरूरी है कि आज के इस टेक्नोलोजी का रिवालुशन में हम टेक्नोलोजी को हुमन सेंट्रिक डाइमेंशन देने का निरंतर प्यास करें हम पर यह जिम्बेदारी है कि रिवालुशन रिस्पांसिबल और सस्टेनिबल हो आज हम जो भी स्टैंडर्ट सैट करेंगे उससे हमारे भविश की दिशा तैह हो गए इसलिए सिक्यूरिटी डिगनीटी और इक्वीटी के प्रिंसिपल्स हमारी चर्चा के कैंदर में होने चाहिए हमारा मकसद होना चाहिए कि कोई देश कोई रीजन और कोई कम्यूनिटी इस डिजिटल यूग में पीशे न रह जाए हमें सुनिश्रित करना होगा हमारा भविश्य टेक्निकली स्ट्रॉंग भी हो और एथिकली साउंड भी हो हमारे भविश्य में इनोवेशन भी हो इंक्लूजन भी हो साथियों डेव्यूटी ऐसे की सभलता के लिए मेरी शुब कामना है आपके साथ है मेरा सपोर्ट आपके साथ है आप सब को मेरी बहुत बहुत शुब कामना है बहुत बहुत धन्यवाद झाल